नमस्कार सुजस वुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अश्वीनी सुरोही एक नजर हेडलाइन्स पर मुख्यमंत्री ने उद्यपूर में दो दिवसिय संभाग इस्तरिये किसान महुत्सव काक्या शुभारंब कहा क्रुश्यक्षित्र में नए आया मस्थापित कर रहा राजस्थान मुख्यमंत्री ने डुंगरपूर के थाना में किया महँगाई राहत काम का वलोकन लाभार्थ्यों से संभाद कर सौपे गैरेंटी काई किसानों को क्रिशी जगत की नई तकनीकों से रूबरू करवाने के मकसद से उद्यपूर में दो दिवसिये किसान महुत्सव आयुजित किया जा रहा है मुख्यमंत्री श्री अशोग गहलोत ने आज उद्यपूर में संभाग स्तरिय किसान महुत्सव का शुभारम किया मुख्यमंत्री ने मंडी परीसर में नवनिर्मित प्रशासनिक भवन का लोकारपन भी किया और विधिवत रूप से गौपूजन भी किया उन्होंने परीसर में पाउधार ओपन करने के बाद कृशी प्रदरशनिक आवलोकन किया किसान महुत्सव में किसान बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं दो दिवस्य महुत्सव के दोरान किसानों को कृशी उद्याने की और पशुपालन विभाक की ओर से विभन सत्रों में जाजम चौपाल आयो जित की जाएंगी इस सवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश के किसानों को पारंप्रिक खेदी के साथ ही आधुनिक क्रिशी पद्दती को भी अपनाना चाहिए इससे उत्पादन में बड़ोत्री होगी और उपज की गुणवत्ता भी बढ़ेगी यह किशान मावस्व जयपुर में होगा है संपन आरोड़ेपुर में है और तीस तारीक जोदपुर में होगा इत्पर अगार हर संबाग के अंदर जयपुर के माद्यम से जो आधूनिक तक्निक है किशानों के लिए इजाद होती रहती है वेगानी के परियूग करता है रिसर्च करता है वो रिसर्च का फायदा किसान तक पहुंचे खेते तक पहुंचे नहीं नहीं उपकर्ण आते हैं नहीं नहीं तक्निक होती है इते जहूर यह कि हम लोग ऐसे मेले लगा करके उस्व मना करके किशानों को अवगत करवाएं जो उस्वा किसान ले रहे हैं मेलों के अंदर उस्वा के अंदर यह इस बात का प्रतिक भी है कि किसानों लाजता है हम जो आगे शीव किसान बनें हम ट्रडिशन खेती करते करते से सालों भीड़ गए पर आधुनिक खेती करना भी जय हो ली है आधुनिक एंत्रों से आधुनिक टेक्निक से आधुनिक जो वेगयनिक तरीके शिखाते हैं उनसे उत्पादन बढ़ता है पालिटी बढ़ती है मुक्यमंत्री ने कृष्यु पज मंडी सब्याइड बलीचा का लोकारपन कर उद्यपूर के किसानों को नई सौगाथ दी नई मंडी की सौगात मिलने से उद्यपूर ही नहीं बलकि संभाग के विभन जिलों के किसानों को भी सुइधाय मिलेगी मुखमंतरी ने कहा कि राजिस्थान क्रिशी के क्षेत्र में नए आयाम स्थापित कर रहा है बाज्रा तिलहन और दलहन के उत्पादन में जहां राज्रे नमबर वन है वहीं दूध और उन के उत्पादन में भी अवल है राजस्थान आज हर शेत्र में प्रगती कर रहा है ग्याउं के अंदर एक्सपोर्ड कर सकते हुआ हमारी इस्तथी बन गई है और तो बाज्रा में सर्सों में तिलन में दिलन में और चने के अंदर आपको मारम होगा पूरे देस्स एंदर रातैन नमबर भन आ घया है ये इस्तथी बन गई राज्तन वन आ गया है मुख्यमंतरी ने कहा कि किसानों और पशुपालकों के हित के लिए राजो सरकार लगातार काम कर रही है लंपी रोग सिमरत गौवंश के मुआवजे के तौर पशुपालकों को 40-40 हजार रुपे की सहायता राशी दी गई है राजस्तान में किसानों के लिए 7,500 करोड रुपे का किसान कल्यान कोश भी बनाया गया है लंपी रोग आ गया हिंदुस्तान में एक मत्य सहिगा राश्तान में हैं चारीज हजार रुपे प्रती गाय जो मर गई है अभी मैंने एक एक सो पिछे तकोर में मांटे हैं 22,000 परशुपालकों को अभी 10 दिन पहले मांटे हैं डीवीडिक लिए मैं आप सोच सकते हैं आगे गाया में इब्हमा कर दिया है गाय भाषगावी दो परशुपालशी परफी परिवार को भीमा रूआ को ड़ेंडागा इस पिकार त्य करभि कें मैंने किशान करलंकूर बनाय था अब उसको मैंने 7500 कोड का किशान करलंकूर बना दिया है कि आप सूछ सकते हैं कि कशी के रिसर्च सेंटर रायता में ही तक ही नहीं होगे पांस तो पहले किशी विश्वेजर पांस थे मुख्यमंत्री श्रीय अश्योग गहलोद हुदबूर के सलूंबर पहुचे जहां आमजन ने मुख्यमंत्री का भव्य स्वाकत किया सलूंबर को नया जिला घोशित करने के लिए स्थाने लोगों ने मुख्यमंत्री का भार भी चताया मुख्यमंत्री ने राजकिय उच्छ माध्यमिक विद्याले में सलूंवर को जिला घोशित किये जाने पर आयोजित धन्यवाद जनसभा को संबोधित भी किया मुख्यमंत्री श्री अशोग गहलोत ने डूंगरपूर जिले की ग्राम पंचात थाना में मेहगाई राहत काम्प और प्रशासन गामों के संग अभिहान के तहत आयोजित शिवरों का वलोकन किया इस दोरान मुख्यमंत्री ने लाभार्थियों से संबाद कर गैरेंटी कार्ड सोपे इस दोरान मुख्यमंत्री ने लाभार्थियों से बात चीत कर उन्हें राज्यो सरकार की जनकल्यानकारी योजनाव की भी जनकारी दी मुखेवंतरी ने कहा कि राजो सरकार की दस योजनाओं का सीधा लाब इन महंगाई राहत शिवरों के जरिये आमजन को दिया जा रहा है ले लिया होगा आप लोगों नहीं लिया कि ले ली जिए सो यूनिट भीटली फ्री का मतलब है कि आप बैठे वे हो करीबे सब के भीटली फ्री हो गई है सो यूनिट के भीटली फ्री हो गई है किसान जो है कोई वहां पे कुवा उसके मोटर लग हुई है तो दो हजाए यूनिट फ्री कर दिये किसानों के लिए भी उनको एक हजार आर्थो को रुपे का प्रतिव माँ फाइदा मिल रहा है शारों में रोज़गा शुरू कर दिया है लंपीडों में गाय मर गई थी एक एक पसुपालक एक गाय का महने अभी 40,000 रुपे दिया उसके बैंक खाते गंदर और प्रण दो सो करोड़ वाटे हैं अभी हमने लंपी रुप गाय मर गई थी बैंड हजार गाय है वो पहरा माटा है आगे हमने गाय बैं सके का कोई विमा कर दिया उसका भी गायों का भी बैंसों का भी कि वो मज़र थी बाइदा वे तो 40,000 रुपे उसको मिलेंगे नहीं गाय खहिदने के लिए मिलेंगे इत प्रिकार दे हमने कई योड़ना लागू कर रखी है मुख्यमंत्री श्री अशोग गहलोत से यादव समाज के प्रतिनिधी मंडल ने मुलाकात की प्रतिनिधी मंडल की मांग पर श्री गहलोत ने श्री कृष्ण बोर्ड के गठन की घोशना की मुख्यमंत्री ने साथ ही सेना में अहीर रेजिमेंट की गठन की मांग का समर्थन करते हुए इसके लिए केंद्रिस सरकार को पत्र लिखने की भी घोशना की प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री श्रीय अशो गहलोत का भार भी जताया मैं राजस्तान के यस्वश्वी मुख्यमंत्री आदेणी गयलोत साथ को आर्दिक बधाई और धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने यादो समाज की जो कई बरसों से मांग थी स्रीकृष्ण यादो समाज का जो बोर्ड गठन का मामला और अही रेजमेंट का मामला जो कई बरसों से लंबित था और जो मांगती समाज की उसके लिए कल हजारों के संक्या के अंदर मुख्य मंत्री साथ से निवास के उपर यादो समाज का नेलिगेसर मिलने के लिए गया था झाल नेलिगेसर मिलने के लगादो